नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SCHOOL ACADEMY के N C E R T section में। चलिए स्टार्ट करते हैं इस अध्याय का तीसरा भाग और जानते हैं समाजीकरण के बारे में। दोस्तों, मेरा विश्वास है कि हमारे चारों तरफ की सभी वस्तुएं संपूर्ण जीवन में शामिल हैं, जैसे पौधे, पशु, अतिथि, पर्व, उत्सव, लड़ाइयाँ, मित्रता, साहचर्य, भेदभाव और घृणा। ये सभी तथा इससे ज़्यादा वस्तुएं एक ही स्थान मेरे घर में उपलब्ध थीं। यद्यपि तब कभी-कभी जीवन जटिल दिखाई देता था। मैं अब समझती हूँ कि यह कितना उत्कृष्ट था। मैं ऐसे बचपन की आभारी हूँ, शायद कि मैंने कभी भी किसी पीड़ित व्यक्ति को देखा हो। मैं महसूस करती हूँ, मैं इस सब की संपूर्णता को समझ सकती हूँ। दोस्तों, जन्म के समय बच्चा, जिसे हम समाज कहते हैं या सामाजिक व्यवहार, उसके बारे में कुछ भी नहीं जानता है, परंतु जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है वह केवल भौतिक संसार के बारे में ही नहीं सीखता है, अपितु अच्छे या बुरे लड़के या लड़की से क्या तात्पर्य है यह भी सीखता है। वह जानता है कि किस प्रकार के व्यवहार की प्रशंसा होगी तथा किस प्रकार के व्यवहार को अनुमति नहीं मिलेगी। समाजीकरण को उस प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसके द्वारा असहाय शिशु धीरे धीरे स्वयं जानकारी प्राप्त करता है, वह वह आत्म जागरूक बनता है जो उस संस्कृति के तरीकों के बारे में भली भांति जानता है जिसमें वह जन्म लेता है। वास्तव में समाजीकरण के बिना एक व्यक्ति मानव की तरह नहीं कर सकता। आप में से अधिकतर ने मिदनापुर के भेड़िए के बच्चे की कहानी सुनी होगी। सन उन्नीस सौ बीस में बंगाल में भेड़िए की गुफा में दो वर्ष की दो बच्चियां पाई गई थी। वे पशुओं की तरह चारों पैरों पर चलती थी, कच्चा मांस खाना पसंद करती थी और भेड़ियों की तरह चिल्लाती थी चिल्लाती थीं तथा कोई भी भाषा नहीं जानती थी। ऐसी घटनाओं के बारे में जानकारियां विश्व के अन्य भागों से भी प्राप्त हुई है। हम अब तक समाजीकरण तथा नवजात शिशु के बारे में बातें कर रहे थे, परंतु बच्चे का जन्म उनके जीवन को भी बदल देता है, जो उसके पालन पोषण के लिए वे भी नए नए अनुभवों को सीखते हैं। दादा दादी तथा माता पिता बनने पर नए नए क्रियाकलापों तथा अनुभवों से गुजरना होता है। बुजुर्ग व्यक्ति दादा दादी बनकर भी माता पिता ही रहते हैं। वास्तव में संबंधों को आगे बढ़ाने वाला संबंधों का यह समुच्चय विभिन्न पीढ़ियों को आपस में जोड़ता है।
इसी तरह से युवा बच्चे का जीवन सहोदर भाई या बहन के जन्म से बदल जाता है। समाजीकरण जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, लेकिन अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रक्रिया आरंभिक वर्षों में घटित होती है, जिसे प्रारंभिक समाजीकरण कहा जाता है। द्वितीयक समाजीकरण एक व्यक्ति के जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। हालांकि समाजीकरण का प्रत्येक व्यक्ति पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है, परंतु यह सांस्कृतिक कार्यक्रम की तरह से नहीं है जिसमें शिशु अपने संपर्क में आने वाले लोगों के प्रभाव को बिना किसी विरोध के ग्रहण करता है। नवजात शिशु भी अपनी इच्छा व्यक्त कर सकता है। जब भूख लगेगी तो वह चिल्लाएगा तथा तब चिल तब तक चिल्लाता रहेगा जब तक कि उसकी देखभाल करने वाले कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करते। आपने देखा होगा कि शिशु के जन्म से परिवार की सामान्य दैनिक क्रियाएं किस प्रकार पूर्ण रूप से पुनः व्यवस्थित हो जाती हैं। आपको पहले ही परिस्थिति और भूमिका के सामाजिक नियंत्रण, समूहों तथा सामाजिक स्तरीकरण की संकल्पनाओं से अवगत कराया जा चुका है। आप यह भी जान चुके हैं कि संस्कृति, मानक तथा मूल्य क्या हैं। इन सभी संकल्पनाओं से यह जानने में सहायता मिलती है कि समाजीकरण की प्रक्रिया कैसे चलती है। प्रथम दृष्टि में एक बच्चा परिवार का सदस्य होता है, परंतु वह एक बड़े नातेदार समूह मतलब कि बिरादरी, खानदान, गोत्र आदि का भी सदस्य होता है, जिसमें भाई बहन तथा माता पिता के अन्य संबंधी होते हैं। जिस परिवार में बच्चा जन्म लेता है वह मूल या विस्तृत परिवार हो सकता है। यह एक बड़े समाज जैसे कि एक जनजाति या उपजाति, गोत्र या एक बिरादरी, एक धर्म और भाषाई समूह का सदस्य भी हो सकता है। इन समूहों तथा संस्थाओं की सदस्यता प्रत्येक सदस्य पर कुछ विशेष व्यवहारिक मानक तथा मूल्य लागू करती है। इन सदस्यताओं के अनुसार कुछ भूमिकाएं भी निभानी होती हैं, जैसा कि एक पुत्र की, एक पुत्री की, एक पौत्र की तथा एक विद्यार्थी की। ये बहुविध भूमिकाएं हैं जिन्हें साथ साथ निभाया जाता है। इन समूहों के मानकों, मनोवृत्तियों, मूल्यों या व्यवहारिक प्रतिमानों को सीखने की प्रक्रिया जीवन के प्रारंभ से शुरू होती है तथा जीवन पर्यंत चलती है। एक व्यक्ति एक गांव में रहता है या शहर में, या वह किसी जनजाति से संबंधित है, और यदि जनजाति से संबंधित है तो किस जनजाति से।
इस सब के अनुसार एक समाज में विभिन्न जातियों, क्षेत्रों या सामाजिक वर्गों या धार्मिक समूहों से संबंधित विभिन्न परिवारों में मानदंड तथा मूल्य अलग-अलग हो सकते हैं। वास्तव में एक व्यक्ति जो भाषा बोलता है वह उस क्षेत्र पर आधारित होती है जिससे वह संबंध रखता है। वह भाषा भाषा के मौखिक रूप के नज़दीक है या मानक लिखित रूप के। यह परिवार तथा परिवार की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करता है। चलिए अब देखते हैं समाजीकरण के अभिकरण। दोस्तों, बच्चे का समाजीकरण उन अनेक अभिकरणों तथा संस्थाओं द्वारा किया जाता है जिनमें वह भाग लेता है, जैसे परिवार, स्कूल, समकक्ष समूह, अड़ोस पड़ोस, व्यावसायिक समूह तथा सामाजिक वर्ग और जाति, क्षेत्र तथा धर्म आदि। चलिए क्रियाकलाप सिक्स देखते हैं। वे बातें बताएं जिनमें एक घरेलू नौकर का बच्चा अपने आप को उस बच्चे से अलग समझे जिसके परिवार में उसकी माँ काम करती है। साथ ही उन वस्तुओं के बारे में भी बताए जिन्हें वह आपस में बांट सकते हैं या बदल सकते हैं। प्रारंभ करने के लिए स्पष्ट है कि किसी के पास कपड़ों की खरीदारी हेतु अधिक धन होगा और दूसरा हो सकता है कि चूड़ियाँ ज़्यादा पहने। हो सकता है वे एक ही सीरियल देखते हों, एक ही तरह के फिल्मी गानों को सुनते हों। हो सकता है कि वे एक दूसरे के लिए अलग-अलग प्रकार की अशिष्ट भाषा का प्रयोग करते हों। अब आपको कठिन क्षेत्रों के बारे में पता लगाना है, जैसे कि परिवार में, पड़ोस में तथा गली में सुरक्षा की भावना के बारे में। चलिए अब देखते हैं क्रियाकलाप सात। दोस्तों, आपके विचार में नीचे दी गई वस्तुओं में किसी चीज़ की उपस्थिति या अनुपस्थिति आपको व्यक्तिगत रूप से सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगी। स्वामित्व, टेलीविज़न और वादक यंत्र, जगह जहां आपका अपना कमरा, समय घर के कार्यों या अन्य कार्य के साथ विद्यालय के समय का सामंजस्य बैठाना, सुअवसर मतलब कि यात्रा, संगीत की कथाएं, आपके आसपास के लोग आदि। चलिए अब जानते हैं परिवार के बारे में। दोस्तों, चूंकि पारिवारिक व्यवस्थाएं विस्तृत रूप में भिन्न होती हैं, अतः किसी भी तरह से शिशुओं के अनुभव विभिन्न संस्कृतियों में एक मानदंड के अनुसार नहीं होते। आप में से अनेक मूल परिवार में अपने माता-पिता तथा भाई-बहनों के साथ रह रहे होंगे, जबकि अन्य दूसरे विस्तृत पारिवारिक सदस्यों के साथ रह रहे होंगे।
पहले मामले में माता पिता समाजीकरण के मुख्य अभिकरण हो सकते हैं, जबकि दूसरे मामले में दादा दादी, चाचा, चचेरे भाई या बहन या ज़्यादा महत्व हो सकता है का ज़्यादा महत्व हो सकता है। दोस्तों, एक समाज की समग्र संस्थाओं में परिवारों की स्थिति अलग अलग होती है। सबसे अधिक पारंपरिक समाजों में जिस परिवार में व्यक्ति जन्म लेता है वही उस व्यक्ति के पूरे जीवन की व्यक्तिगत सामाजिक स्थिति को निर्धारित करता है। यद्यपि जब इस प्रकार से जन्म पर सामाजिक स्थिति विरासत में प्राप्त नहीं होती हो, परिवार का क्षेत्र तथा सामाजिक वर्ग जिसमें वह जन्म लेता है समाजीकरण के प्रतिमानों पर अत्यधिक प्रभाव डालते हैं। बच्चे अपने अपने माता पिता या पड़ोस या समुदाय से व्यवहारिक विशेषताओं के तरीकों को ग्रहण करते हैं। वास्तव में कुछ बच्चे सामान्यतः अपने माता पिता के दृष्टिकोण को बिना किसी विवाद के अपना लेते हैं। यह समकालीन विश्व में विशेष रूप से सही है, जहां परिवर्तन इतना अधिक व्यापक है। साथ ही समाजीकरण के अभिकरणों में वर्तमान विविधता के फलस्वरूप बच्चों, किशोरों तथा माता पिता की पीढ़ियों के दृष्टिकोणों में अत्यधिक अंतर पाया जाता है। क्या आप ऐसा कोई उदाहरण बता सकते हैं जहां आपने पाया हो कि आपके द्वारा परिवार में सीखी गई कोई चीज़ आपके समकक्ष समूह या प्रचार माध्यम या स्कूल से भी अलग हो? चलिए अब जानते हैं समकक्ष समूह के बारे में। दोस्तों, समकक्ष समूह एक अन्य समाजीकरण अभिकरण है। समकक्ष समूह समान आयु के बच्चों के मैत्री समूह होते हैं। कुछ संस्कृतियों में, विशेषतया कुछ छोटे पारंपरिक समाजों में, समकक्ष समूह औपचारिक रूप से एक ही आयु श्रेणी के होते हैं। औपचारिक आयु श्रेणी के बिना भी चार या पाँच वर्ष की आयु के बच्चे सामान्यतः अपनी आयु के मित्रों के साथ काफ़ी समय व्यतीत करते हैं। समकक्ष शब्द का अर्थ है समान तथा युवा बच्चों के बीच मित्रता का आधार भी काफ़ी हद तक समानता ही होता है। एक प्रभावशाली या शारीरिक रूप से स्वस्थ बच्चा अन्य बच्चों पर प्रभुत्व जमाने का प्रयास कर सकता है। तथापि पारिवारिक स्थितियों में विरासत में मिली निर्भरता की तुलना में समकक्ष समूहों में लेन देन अधिक होता है। अपनी शक्तियों के कारण माता पिता अपने बच्चों पर आचरण संहिता लागू करने, मतलब कि विभिन्न मात्राओं में सफल होते हैं। इसके विपरीत समकक्ष समूहों में एक बच्चा विभिन्न प्रकार की अंतःक्रियाओं की खोज करता है जिसके दायरे में व्यवहार के नियमों को जांचा जा सकता है तथा उनके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त की जा सकती है। चलिए क्रियाकलाप आठ देखते हैं। दोस्तों, अपने अनुभवों पर प्रकाश डालिए। अपने मित्रों के साथ की गई अपनी अंतःक्रिया की तुलना अपने माता-पिता तथा अन्य बड़ों से की गई अंतःक्रिया से करें। इनमें क्या अंतर है? पहले की गई भूमिकाओं एवं परिस्थिति की चर्चा इन अंतरों को जानने में क्या आपकी सहायता करती है? दोस्तों, प्रायः समकक्ष संबंध व्यक्ति के लिए जीवन पर्यंत महत्वपूर्ण रहते हैं। समान आयु के लोगों के अनौपचारिक समूह काम की जगह पर तथा अन्य संदर्भों में व्यक्ति की मनोवृत्तियों तथा व्यवहार को निर्धारित करने प्रायः महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। चलिए अब जानते हैं विद्यालय के बारे में। दोस्तों, विद्यालय एक औपचारिक संगठन है। यहाँ पढ़ाए जाने वाले विषयों की एक निश्चित पाठचर्या होती है। तथापि स्कूल भी एक हद तक समाजीकरण के अभिकरण होते हैं। कुछ समाजशास्त्रियों के अनुसार औपचारिक पाठ्यक्रम के साथ साथ बच्चों को सिखाने के लिए कुछ अप्रत्यक्ष पाठ्यक्रम भी होता है। भारत तथा दक्षिण अफ्रीका में कुछ ऐसे स्कूल हैं जहां लड़कों से कभी कभार परंतु लड़कियों से हमेशा अपने कमरे साफ करने की आशा की जाती है। कुछ स्कूलों में इसके समाधान के लिए प्रयास किए जाते हैं जिसके तहत लड़कों तथा लड़कियों से ऐसे काम करने को कहा जाता है जिनके बारे में सामान्यतः उनसे आशा नहीं की जाती। क्या आप ऐसे उदाहरणों पर विचार कर सकते हैं जो दोनों प्रकार की प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालते हों? चलिए अब जानते हैं जन माध्यम के बारे में। जन माध्यम हमारे दैनिक जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा बन चुके हैं। आज इलेक्ट्रॉनिक माध्यम जैसे कि दूरदर्शन का विस्तार हो रहा है। मुद्रण माध्यम का महत्व भी लगातार बना हुआ है। भारत में उन्नीसवीं शताब्दी में मुद्रित माध्यम के आरंभिक वर्षों में भी अनेक भाषाओं में आचरण पुस्तकें काफ़ी लोकप्रिय थी, जिनमें यह बताया जाता था कि महिलाएं एक अच्छी गृहिणी तथा अच्छी पत्नी कैसे बन सकती हैं। जन माध्यमों के द्वारा सूचना ज़्यादा लोकतांत्रिक ढंग से पहुंचाई जा सकती है। इलेक्ट्रॉनिक संचार एक ऐसा माध्यम है जो ऐसे गांवों में भी पहुंचा जा सकता है जो न तो सड़कों द्वारा अन्य क्षेत्रों से जुड़े हैं और न ही वहां साक्षरता केंद्र स्थापित हुए हैं।
बच्चों तथा बड़ों पर दूरदर्शन के प्रभाव पर अत्यधिक अनुसंधान किए गए हैं। ब्रिटेन में हुए एक अध्ययन में पाया गया है कि बच्चों द्वारा टेलीविज़न देखने पर व्यय किया गया समय एक साल में लगभग एक सौ स्कूली दिवसों के समान है तथा इसमें बड़े भी पीछे नहीं हैं। ऐसे मात्रात्मक पक्षों के अतिरिक्त ऐसे अनुसंधान कार्य में जो अन्य परिणाम उभर कर सामने आते हैं वह सदैव निर्णायक नहीं होते। टेलीविज़न के पर्दे पर हिंसा तथा बच्चों के बीच आक्रामक व्यवहार का संबंध अभी भी चर्चा का विषय बना हुआ है। यदि कोई व्यक्ति लोगों पर जन माध्यमों को माध्यमों के प्रभाव का पता नहीं लगा सकता, लेकिन प्रभाव की मात्रा, जानकारी तथा अपने क्षेत्र से दूरस्थ क्षेत्रों के अनुभव के बारे में पता लगाया जा सकता है। भारतीय दूरदर्शन के धारावाहिकों तथा फिल्मों के काफ़ी दर्शक नाइजीरिया, अफगानिस्तान तथा तिब्बत के प्रवासी हैं। महाभारत का अनुवाद करके ताशकंद में प्रसारित किया गया, परंतु इसे बिना अनुवाद किए लंदन में उन बच्चों द्वारा देखा गया जो केवल अंग्रेजी बोलते थे। दोस्तों, क्रियाकलाप नौ पे एक नज़र डालते हैं। आप शायद जानना चाहेंगे कि लोग अपने आसपास के परिवेश के विपरीत परिवेशों में बने धारावाहिकों से खुद को कैसे जोड़ते हैं, और यदि बच्चे अपने दादा दादी के साथ टेलीविज़न देख रहे हैं तो कौन से कार्यक्रम देखने योग्य हैं, क्या इस पर उनमें असहमति है? यदि ऐसा है तो उनके दृष्टिकोण में क्या अंतर पाया गया? क्या इन अंतरों में क्रमशः संशोधन होता है? चलिए अब जानते हैं अन्य समाजीकरण अभिकरण। दोस्तों, अभी तक हमने समाजीकरण अभिकरण के कई तथ्यों को जाना, अब हम कुछ अन्य सामाजिक अभिकरण के तथ्यों को देखेंगे। दिए गए सामाजिक अभिकरणों के अतिरिक्त कुछ अन्य समूह या सामाजिक परिस्थितियां हैं जहां व्यक्ति अपने जीवन का काफ़ी समय व्यतीत करते हैं। सभी संस्कृतियों में कार्यस्थल एक ऐसा महत्वपूर्ण स्थान है जहां समाजीकरण प्रक्रिया चलती है। यद्यपि ऐसा औद्योगिक समाजों में ही है जहां काफ़ी संख्या में लोग काम करने जाते हैं, अर्थात हर रोज़ घर से काफ़ी हद तक अलग स्थानों पर कार्य के लिए जाना। पारंपरिक समुदायों में अनेक लोग अपने रहने के स्थान के निकट ही जमीन जोतते हैं या उनकी कार्यशालाएं उनके निवास स्थानों में होती हैं।
दोस्तों, यहाँ बॉक्स में एक रिपोर्ट दिया गया है, इसको एक नज़र में देख लेते हैं। एक मनोवैज्ञानिक का कहना है कि कुछ वर्ष पूर्व प्रसारित शक्तिमान धारावाहिक को देखकर बच्चे इमारतों से कूदने की कोशिश करते थे, जिसके कारण जिसके परिणाम घातक होते थे। नकल करके सीखने की पद्धति लोगों द्वारा अपनाई जाती है और बच्चे इसके अपवाद नहीं हैं। चलिए अब देखते हैं समाजीकरण तथा व्यक्तिगत स्वतंत्रता। यह शायद सही है कि सामान्य परिस्थितियों में समाजीकरण लोगों को कभी भी अनुरूपता एक नहीं ला सकता। संघर्ष को अनेक कारण बढ़ावा देते हैं। संघर्ष को अनेक कारण बढ़ावा देते हैं। समाजीकरण के अभिकरणों, विद्यालय तथा घर घर तथा समकक्ष समूहों के बीच संघर्ष हो सकते हैं। तथापि जिस सांस्कृतिक परिवेश में हम जन्म लेते हैं तथा परिपक्व होते हैं, उसका हमारे व्यवहार पर इतना अधिक प्रभाव पड़ता है मानो हमारी किसी भी व्यक्तिगत स्वतंत्रता या इच्छा को छीन लिया गया हो। ऐसा विचार मूलतः गलत है। तथ्य यह है कि जन्म से मृत्यु तक हम अन्य व्यक्तियों के साथ अंतःक्रियाओं के द्वारा अपने व्यक्तित्व, अपने मूल्यों तथा अपने व्यवहार को निखारने में संलग्न रहते हैं। अतः समाजीकरण भी हमारे व्यक्तित्व तथा स्वतंत्रता के मूल में है। समाजीकरण के दौरान हम में से प्रत्येक में स्वयं की पहचान की भावना तथा स्वतंत्र विचारों एवं कार्यों के लिए क्षमता विकसित होती है। यहाँ बॉक्स में कुछ कथन दिए गए हैं, चलिए इन्हें हम देख लेते हैं। समाजीकरण का लिंगकरण कैसे होता है? दोस्तों, हम लड़के गलियों का प्रयोग अनेक वस्तुओं के लिए करते हैं, एक स्थान की तरह जहां खड़े होकर आसपास देखते हैं, दौड़ने तथा खेलने के लिए अपनी मोटरसाइकिलों पर विभिन्न करतब के लिए। लड़कियों के लिए ऐसा नहीं है जैसा हम हर समय देखते हैं। लड़कियों के लिए गलियां विद्यालयों से सीधे घर जाने के लिए हैं तथा गली के इस सीमित प्रयोग के लिए भी वे सदा झुंड में जाती हैं। शायद इसके पीछे उनमें मौजूद छेड़खानी का भय है। चलिए अब क्रियाकलाप ग्यारह देखते हैं। दोस्तों, हमारे सॉरी हमने चार अध्याय पूरे कर लिए हैं। अगले पृष्ठ की विषय वस्तु को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा निम्नलिखित प्रसंगों पर चर्चा करें। चलिए सबसे पहले हम उस विषय वस्तु को ही पढ़ लेते हैं, फिर आएंगे हम इस प्रसंगों पर चर्चा करेंगे।
आज शाम मंदिर जाने के लिए वह असामान्य रूप से उत्सुक थी। दोपहर के भोजन पर जब उसने मंदिर के सामने जाकर घंटी बजाने का अपना निर्णय सुनाया तो उसके तथा बड़ों के बीच तर्क हो गया। उसने उत्तेजित होकर कहा, यदि थंगम घंटी बजा सकती है तो मैं भी बजा सकती हूँ। उन्होंने घबराई हुई आवाज़ में इसका विरोध किया। थंगम मंदिर के पुजारी की बेटी है, उसको घंटी छूने की अनुमति है। उसने गुस्से में उत्तर दिया कि थंगम हर रोज दोपहर में लुका छुपी का खेल खेलने आती है तथा किसी से भी अलग ढंग से व्यवहार नहीं करती। इसके अतिरिक्त उन्हें भड़काने के लिए उसने जानबूझकर कहा, हम भगवान की नज़रों में समान हैं। उसे पूरा विश्वास नहीं था कि उन्होंने इस उक्ति को सुना है, क्योंकि उन्होंने पहले ही खींचकर मुंह फेर लिया था, परंतु दोपहर के भोजन के बाद उसने उन्हें कहते हुए पाया कि वह गलत अंग्रेजी स्कूल में जाती है, जिसका अर्थ है कि उन्होंने सुन लिया था। उसे विश्वास था कि उन्होंने उसकी बात को गम, बात को गंभीरता से नहीं लिया था। बड़े व्यक्तियों के साथ यही समस्या है, वे सदैव मानकर चलते थे। उसके बड़े होने पर जब वे उसे बताएंगे तो वह हर बात समझ जाएगी। वह उनकी बुद्धिमत्ता तथा सत्ता को बिना कोई प्रश्न के स्वीकार कर लेगी और उनके विरुद्ध जाने की बात सपने में भी नहीं सोचेगी। अच्छा, इस बार वह उन्हें दिखा देगी। घर पर पुनः उसको बाल संवारने की तकलीफदेह स्थिति से गुजरना पड़ा। उसकी दादी ने उसके बालों में एक जार भरकर तेल डाल दिया। प्रत्येक चमकटी लट को सीधा होने तक अलग अलग किया और इसे जोर से खींचकर उसके सर के ऊपर बांध दिया। वह शुक्रगुजार थी कि उसके स्कूल के मित्रों ने उसे इस हालत में नहीं देखा। वे यह क्यों नहीं समझते कि उसकी रक्षा के लिए किसी के साथ जाने से वह कितना उपहासजनक महसूस करती थी। उसने अपनी माता को बार बार याद दिलाया है कि जब वे कस्बे में रहते थे तो वह रोज स्कूल अकेली जाती थी। उसने देखा कि कृष्ण मंदिर के बगल में बने प्रांगण में फुटबॉल का खेल पहले ही प्रारंभ हो चुका था। वह खिलाड़ियों को देखकर आनंदित होती थी। विशेषतया उसकी रुचि खेल की सक्रियता में थी तथा कर्कश आवाज़ में की गई टिप्पणियों में भी, जिनसे केलू नैयर बहुत चिढ़ता था। वह जल्दी से भीड़ भाड़ वाले मंदिर पर आई। इससे पहले कि वह अपने निर्णय पर पश्चाताप करे या वापस आए, उसने तेजी से स्त्रियों के झुंड को पार किया जो फिसलन भरी सीढ़ियों पर लगभग लड़खड़ा रहा था।
बड़ी सी घंटी को देखकर वह उत्साह से भर गई। वह केलू नैयर की क्रोध भरी धमकियों को पहचान सकती थी, परंतु वह वहां गई, घंटी को एक आवाज़ करती टनटन से बजाया तथा कैलू नायर के यह महसूस करने से पहले ही कि क्या हो रहा है वह सीढ़ियों से नीचे आ गई। जब कैलू नायर ने उसे खींचकर मंदिर से बाहर किया, उसने धीरे धीरे क्रोधित चेहरों और मंद होती फुसफुसाहटों को सुना। वह अत्यधिक अपमानित महसूस कर रही थी। उनका मौन उनकी आवाज़ से ज़्यादा अर्थपूर्ण था। ठीक इसी तरह से रात्रि भोज पर उसके प्रिय पापड़म की अनुपस्थिति। दोस्तों, आपने अभी एक विषय वस्तु को पढ़ा। चलिए इस विषय वस्तु से संबंधित कुछ यहाँ नीचे प्रसंग दिए गए हैं, इन्हें हम देख लेते हैं। लड़कियों के विद्रोह में व्यक्ति तथा समाज के बीच संबंध, कस्बों तथा गांव में संस्कृति के मानकीय आयाम कैसे अलग हैं। प्रदत्त परिस्थिति पर प्रश्न जिसके तहत पुजारी की बेटी को घंटी छूने की अनुमति है। समाजीकरण के अभिकरणों में विरोधाभास जो कि अगले पृष्ठ की पठन सामग्री में दिया गया है। उदाहरण के उदाहरण के लिए वह शुक्रगुजार थी कि उसके स्कूल के मित्रों ने उसे इस हालत में नहीं देखा। क्या आप कोई ऐसा अन्य वाक्य ढूंढ सकते हैं जो इसे दर्शाता हो? लिंगकरण, बालों में कंघी करना प्लस रक्षा के लिए किसी के साथ जाना प्लस फुटबॉल न खेलना। सजा बराबर चुप्पी साधना प्लस पापड़म, जो कि केरल में पापड़ को पापड़म कहते हैं, कि संदेह भरी अनुपस्थिति। दोस्तों, इस प्रकार यह अध्याय समाप्त हुआ और कुछ शब्दावलियां इसमें दी गई हैं। चलिए इन शब्दावलियों को भी देख लेते हैं। सांस्कृतिक विकासवाद। दोस्तों, यह संस्कृति का एक सिद्धांत है जो यह तर्क देता है कि प्राकृतिक स्पीशीज की तरह ही संस्कृति का विकास भी विभिन्नता तथा प्राकृतिक चयन द्वारा होता है। स्टेट व्यवस्था सामंतवादी यूरोप में व्यवसाय के अनुसार श्रेणी प्रदान करने की एक व्यवस्था थी। कुलीनता, पुरोहित वर्ग तथा तृतीय स्टेट, तीन तरह की स्टेट थी। अंतिम स्टेट मुख्यतः व्यवसायियों तथा मध्यम वर्ग के लोगों की थी। प्रत्येक स्टेट अपने प्रतिनिधि का स्वयं चयन करती थी। किसानों तथा मजदूरों को वोट देने का अधिकार नहीं था।
बृहत परंपरा, इसमें सांस्कृतिक विशेषताएं या परंपराएं शामिल हैं जो लिखित हैं तथा समाज के शिक्षित एवं सीखे हुए अभिजात वर्ग द्वारा व्यापक रूप से स्वीकृत हैं। लघु परंपरा, इसमें संस्कृति की मौखिक विशेषताएं या परंपराएं शामिल हैं जो मौखिक हैं तथा ग्रामीण स्तर पर स्वीकृत हैं। स्वयं की छवि, दूसरों की निगाह में आपकी छवि। सामाजिक भूमिकाएं, यह किसी व्यक्ति की सामाजिक स्थिति या परिस्थिति के साथ जुड़े अधिकार तथा उत्तरदायित्व हैं। समाजीकरण वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम समाज का सदस्य बनना सीखते हैं। उपसंस्कृति एक बड़ी संस्कृति के अंदर लोगों को लोगों के ऐसे समूह का निर्धारण करना जो प्रतीकों, मूल्यों तथा आस्थाओं को बड़ी संस्कृति से अक्सर उधार लेता है तथा प्रायः इन्हें विकृत, अतिरंजित या विपरीत कर देता है ताकि अपने आप को अलग दर्शा सके। दोस्तों, इस प्रकार यह अध्याय समाप्त होता है और आप लोगों से मेरी बहुत बहुत गुजारिश है कि वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करिए, जिससे और भी लोगों के पास हमारी वीडियो पहुंच जाए और वीडियो वो लोग देखेंगे तभी तो जानेंगे कि इस वीडियो की क्वालिटी क्या है। चलिए दोस्तों, और मेरा एक कहना आप लोगों से यह भी है कि अगर आप नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। अभी हम N C E R T के जितने भी सब्जेक्ट हैं, हम सारे सब्जेक्टों के हर किताब को इसी प्रकार से कवर करेंगे। चलिए नमस्कार।